अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ हमेशा की तरह से खैरियत से होंगे। तो आज मैं फिर से आपके लिए बहुत ज़बरदस्त और मज़ेदार सी रेसिपी लेके आई हूँ। आज हम anda chingari ki recipe आपके साथ शेयर करेंगे। जो लोग अंडे खाने के शौकीन हैं वो इस ज़बरदस्त रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और जो लोग अंडे नहीं खाते वो भी इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। बेहद लजीज और मज़ेदार बनती है ये रेसिपी। जब भी आपको कुछ समझ नहीं आए कि क्या पकाएं क्या खाएं तो आप इस ज़बरदस्त सी रेसिपी को झटपट से तैयार कीजिए और मज़ेदार सी डिश घर में तैयार कीजिए। तो चलिए फिर देरी नहीं करते, फटाफट से रेसिपी शुरू करते हैं। देखते हैं anda chingari बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की जरूरत पड़ेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर हमने तीन बॉयल अंडे लिए हैं। अंडों को उबाल कर उनको ठंडा करके उनका छिलका उतार लिया। अब इनको हम चार हिस्सों के अंदर इस तरीके से कट कर लेंगे। आप देख लीजिए ये अच्छे से कट हो चुके हैं। अब हम इनको एक तरफ रखते हैं। यहाँ पर हमने दो अंडे लिए हैं, इनको तोड़कर हम एक कटोरी के अंदर डाल लेते हैं। ये दोनों अंडे हमने तोड़ लिए। अब इसके अंदर हम कुछ स्पाइसेस शामिल कर रहे हैं। आधा छोटा चमचा काली मिर्च का पाउडर शामिल कर रहे हैं, आधा छोटा चमचा नमक शामिल कर रहे हैं। थोड़ा सा यहाँ पर हम हरा धनिया शामिल करेंगे, इससे फ्लेवर टेस्ट बहुत ज़बरदस्त सा आता है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करते हुए फेंट लेंगे। ये आप देख सकते हैं इसको हमने अच्छे से फेंट लिया। हमने बॉयल अंडों की भी कटिंग कर ली और जो कच्चे अंडे हैं उनको भी हमने अच्छे से फेंट लिया। ये दोनों चीजें हमारी तैयार हो चुकी हैं। अब हम चलते हैं आगे रेसिपी की तरफ। यहाँ पर हमने आधा कप के बराबर तेल इसके अंदर डाल दिया। अब इसके अंदर हम शामिल कर लेते हैं दस से बारह काली मिर्च और आधा चमचा यहाँ पर हम जीरा शामिल कर रहे हैं। अब हम इसको एक से दो मिनट तेल में इसी तरीके से पड़ा रहने देंगे। अच्छे से हम इसको कड़कड़ा लेंगे। इसको हमने अच्छे से कड़कड़ा लिया। अब यहाँ पर हमने एक दरमियाने साइज की प्याज ली थी, उसको हमने बारीक बारीक छोटा छोटा कट कर लिया, ये शामिल कर लेते हैं। अब हमने प्याज को तेल में अच्छे से फ्राई करना है। हमने इसको गोल्डन ब्राउन नहीं करना, बस हमने इसको हल्का सा फ्राई करना है। यानी कि जैसे ही ये गोल्डन ब्राउन की तरफ आने लगेगी तो इसके अंदर हम दूसरी चीजें शामिल कर देंगे। बस हमने इसको गोल्डन ब्राउन नहीं करना, बस हमने इसको हल्का सा सॉफ्ट होने के बाद जो फ्राई की तरफ आती है बस हमने वो करना है। ये आप देख लीजिए प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है और ये हल्की हल्की सी गोल्डन ब्राउन होने लगी है। तो इसके अंदर जस्ट हमने पिसा हुआ अदरक लहसुन शामिल कर लेना है। यहाँ पर हमने एक चमचा पिसा हुआ अदरक लहसुन इसके अंदर डाल दिया। अब हम इसको दो मिनट अच्छे से भूनेंगे, यानी कि तेल में हम लहसुन अदरक को बहुत अच्छी तरीके से भून लेंगे। दो मिनट इसको हमने अच्छे से भून लिया। अब इसके अंदर शामिल कर लेते हैं हम कुछ खुशक मसाले।
यहाँ पर हमने आधा छोटा चमचा लाल मिर्च का पाउडर लिया है, ये डाल लेते हैं। एक चुटकी के बराबर यहाँ पर हम हल्दी पाउडर डाल रहे हैं और आधा छोटा चमचा ही यहाँ पर हम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर शामिल कर रहे हैं। इससे बहुत अच्छा सा कलर आएगा और इसके अंदर तीखापन नहीं होता, लेकिन इसके अंदर कलर बहुत ज़बरदस्त आता है, इसलिए यहाँ पर हमने कश्मीरी लाल मिर्च का यूज़ किया है। आधा छोटा चमचा नमक का शामिल कर रहे हैं। अब हमने इन तमाम मसालों को अच्छे से तेल के अंदर भूनना है कि इनका कच्चापन दूर हो जाए। दो से तीन मिनट इसको हम हाई फ्लेम पर रखकर बहुत अच्छी तरीके से भून लेंगे। तीन मिनट हमने इसको अच्छे से भून लिया। अब इसके अंदर हम टमाटर शामिल कर रहे हैं। यहाँ पर हमने दो दरमियाने साइज के टमाटर लिए थे, उनको हमने ग्राइंडर मशीन में डालकर अच्छे से पीस लिया, इसका पेस्ट तैयार कर लिया, ये शामिल कर लेते हैं। अब हमने इसकी बहुत अच्छी तरीके से भुनाई करनी है। हमने इसकी इतने अच्छे से भुनाई करनी है कि जो टमाटरों का पानी है वो तमाम खुशक हो जाए और ऑयल इसका सेपरेट हो जाए, बहुत अच्छे से इसकी भुनाई हो जाए। ये आप देख सकते हैं इसकी बहुत अच्छे से भुनाई हो चुकी है, ऑयल भी सेपरेट हो चुका है और टमाटर भी बहुत अच्छी तरीके से भून चुके हैं। अब इसके अंदर हम पानी शामिल कर रहे हैं। यहाँ पर हमने आधा कप के बराबर इसमें पानी डाल दिया। अब हम इसको हल्का सा उबाल आने तक इसी तरीके से पकाएंगे। इसके अंदर दो से तीन उबाल आने शुरू हो चुके हैं। अब इसके अंदर हम ये फिटे हुए अंडे शामिल कर लेते हैं। यहाँ पर अंडे डालने के बाद आपने दो मिनट तक इसमें चमचा नहीं चलाना, क्योंकि अगर आपने फौरी इसके अंदर चमचा चला दिया तो अंडे के जो पीसेस है वो बहुत छोटे-छोटे हो जाएंगे, जो कि हमें नहीं रखने। इसके अंदर अंडे के पीसेस थोड़े बड़े-बड़े ही अच्छे लगते हैं। जिस तरीके से हम चाइनीज सूप या कॉर्न सूप वगैरह पीते हैं, उसके अंदर हम अंडा डालते हैं तो अंडे के पीसेस बड़े-बड़े आते हैं। इसी तरीके से इसमें भी हमने अंडे के पीसेस बड़े-बड़े रखने हैं, चमचा फौरी नहीं चलाना। बड़ी मज़ेदार सी ज़बरदस्त सी ये रेसिपी बनती है। जब भी आपको कुछ समझ नहीं आए क्या बनाना है तो आप इस मज़ेदार सी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और साथ ही आप मुझे अपना फीडबैक भी ज़रूर दिया कीजिए कि आपको हमारी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। अगर अच्छी लगती हैं तो बताइएगा और अगर कुछ कमी नज़र आती है तो वो भी बताइएगा, वो भी हम ज़रूर से पूरी करेंगे। और प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर से कर दिया कीजिए, इससे थोड़ा सा अच्छा लगता है। दो मिनट इसको रखे हुए हो चुके हैं। अब हम चमचा चलाएंगे, वो भी इतने आराम आराम से चलाएंगे। इसमें हमने अंडों को कुचलना नहीं है, बस हमने हल्का हल्का सा अलट पलट करना है, यानी कि पकाना है बस हमने अंडों को। ये आप देख सकते हैं अंडे अच्छे से कुक हो चुके हैं। अब इसके अंदर हम ये उबले हुए अंडे शामिल कर लेते हैं। ये अंडे इसके अंदर हमने डाल दिए। अब इसमें शामिल करेंगे हम चार हरी मिर्चें। आप चाहें तो हरी मिर्चों को कट करके भी शामिल कर सकते हैं। आधा छोटा चमचा यहाँ पर हम गरम मसाला पाउडर शामिल कर रहे हैं, इससे फ्लेवर टेस्ट बहुत ज़बरदस्त आएगा। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया शामिल कर रहे हैं। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे।
ये हमारी ज़बरदस्त सी anda chingari ki recipe तैयार हो चुकी है। तो उम्मीद करती हूँ आपको रेसिपी ज़रूर से पसंद आएगी। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत इजी और सिंपल है इसको बनाना और मज़ेदार बात यह है कि ये बहुत झटपट से जल्दी से तैयार हो जाती है। जब भी आपकी समझ में कुछ ना आए क्या बनाएं तो आप इस मज़ेदार सी रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। खाने में भी लजीज है और झटपट से बन भी जाती है, तो आप इसको ट्राई कीजिए। अगर रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ ही बेल बटन है वो भी दबा दीजिए ताकि मेरी तमाम आने वाली वीडियोस आपको फौरी मिल सकें। इसके साथ ही इजाज़त दीजिए, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।